हम आपके लिए लाए हैं आज purchasing guide जैसे जब आप product खरीदते हो तो आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए पहले हम आपको ये बता दे कि अगर आप retailer हो और wholesaler या manufacturer ढूंड रहे हो तो अपने business के लिए तो आपको अच्छा platform trade show या expo में ही मिलेगा आप industry expert की knowledge और market के new trend समझ सकते हो जब आप wholesale में खरीद रहे होते हैं तो पहली बात जो आपको ध्यान में रखना है वो ये है कि अगर आपका budget tight है तो आप MOQ यानि minimum order quantity में ध्यान दीजिए आपको उस दुकांदार से minimum कितने products लेना होंगे आप ये समझ सकते हो दूसरा, bulk में सामान लेने से पहले sample जरूर मांगे जिससे आपको product quality पता चल जाए तीसरा, industry trends के बारे में पता रखिये जैसे की panton color of the year हो या bollywood celebrities क्या पहन रहे हैं, उनका style क्या है या वे कौन सा color पहन रहे हैं इसकी मदद से आप अपने stock में हमेशा trendy product रख सकते हो और हमेशा अपने competitors से आगे रह सकते हो और customers के सबसे favorite भी चौथा, ये जानना बहुत ही ज़रूरी है कि आपका order आपको कब तक मिल जाएगा जब shopping का peak season हो जैसे की दिवाली के time या Christmas के time उस समय product deliver होने में time जादा लग सकता है ये नहीं हो कि Christmas का सामान आपके पास Christmas के दो दिन बाद पहुँच रहा हो इसलिए better है कि आप पहले से ही समान stock में रखे और last, अपने supplier से logistics help के बारे में पूछना मत भूलिएगा कई बार वे खुद ही deliver करवा देते हैं इसी तरह, follow us for more business tips